वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर होने वाला है, क्योंकि आप इमेज में देख सकते हैं, मैं आपको एक इमेज दिखा रहा हूँ। इस स्प्लिट एयर कंडीशनर में सक्शन लाइन और डिस्चार्ज लाइन दोनों पर भर भर के आइस आ रहा है। इसके क्या रीज़न है, जिन्हें नहीं पता है वो कंफ्यूज हो जाएंगे फॉल्ट को ढूंढते ढूंढते। आज इस वीडियो में कंप्लीट मैं बताऊंगा कि क्या-क्या फॉल्ट हो सकते हैं। इस तरह का अगर प्रॉब्लम आता है आपके एसी में, सक्शन लाइन और डिस्चार्ज लाइन दोनों पर भर भर के आइस आता है, तो इसके एक नहीं कई रीज़न हो सकते हैं। अगर सक्शन लाइन पे, सिर्फ सक्शन लाइन पे आइस आए उसका रीज़न अलग होता है, अगर डिस्चार्ज लाइन पे आइस आए तो उसका रीज़न अलग होता है, अगर दोनों लाइनों पर एक समान पूरा भर भर के आइस आए तो उसका रीज़न अलग हो सकता है। तो अलग-अलग रीज़न होते हैं। तो आज इस वीडियो में बताऊंगा दोनों पाइप पर, दोनों लाइनों पर अगर आइस आ रहा है तो इसके क्या रीज़न होते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें, ताकि ऐसे ही यूजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो हम बात करते हैं कि दोनों लाइन पर आइस क्यों आता है। अब देखिए यहाँ पर पहले स्टेप बाय स्टेप मैं समझाऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अगर डिस्चार्ज लाइन पे आइस आ रहा है तो क्या होता है। डिस्चार्ज लाइन पे आइस आ रहा है मतलब कि गैस कम होता है, उसके वजह से गैस प्रेशर लो होता है, इसके वजह से डिस्चार्ज लाइन पे आइस आता है। अगर थोड़ा कम है तो पाइप बहुत ज़्यादा ठंडा होगा। डिस्चार्ज लाइन, लिक्विड लाइन जो पतला पाइप होता है वो लिक्विड लाइन होता है, डिस्चार्ज लाइन उसी को कहते हैं। तो अगर हल्का गैस कम है तो पाइप बहुत ज़्यादा ठंडा होगा। अगर बहुत ज़्यादा कम है गै-, गैस तो डिस्चार्ज लाइन पे आइस आता है, लेकिन सक्शन लाइन पे आइस नहीं आता है। अगर गैस कम होता है तो सक्शन लाइन पे आइस नहीं आएगा, इसको ध्यान में रख लीजिए। सक्शन लाइन पे आइस तभी आता है जब कुछ बड़ा फॉल्ट होता है एसी में। इसमें तो, इस एसी में तो दोनों लाइन पे आइस आ रहा है, तो इसे कैसे चेक करेंगे। अब चेक कैसे करना है इसको समझ लीजिए। इंडोर से लेकर के आउटडोर तक कैसे चेक करना है। इंडोर में जब हम टॉप कवर हटाएंगे ऊपर से, तो वहाँ पर आपको देखना है कि फ़िल्टर कैसा है, गंदा है या फिर साफ़ है। अगर गंदा है तो उसे साफ़ करिए, कूलिंग कॉइल गंदा है तो उसे साफ़ करिए इंडोर का। उसके बाद ब्लोअर, ब्लोअर की स्पीड कैसी है। ब्लोअर की स्पीड अगर कम होगी तो भी इस तरह से प्रॉब्लम आता है, दोनों लाइनों पे आइस आएगा। अब इंडोर का ब्लोअर और हमारा फ़िल्टर, कूलिंग कॉइल हमने चेक कर लिया, सही चल रहा है। उसके बाद आउटडोर में आउटडोर का कंडेंसर फैन मोटर, इसको चेक करना है। आउटडोर का कंडेंसर कहीं गंदा तो नहीं है, अगर गंदा होगा तो भी ऐसा प्रॉब्लम आता है। जो मैं बता रहा हूँ सारे स्टेप आप चेक कर लेंगे, ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो आउटडोर का कंडेंसर फैन मोटर अगर स्लो चल रहा होगा तो भी ऐसे आइस आएगा, अगर बिल्कुल भी नहीं चल रहा होगा तो आइस तो आएगा ही आएगा। आइस आएगा, उसके बाद कंप्रेसर ओवर हीट होकर के ट्रिप हो जाता है। आउटडोर का हमने चेक कर लिया। उसके बाद फिर हमें गैस प्रेशर चेक करना है। गैस प्रेशर अगर कम होगा तो भी ऐसा फॉल्ट होता है, ऐसा आइस आएगा।
उसके बाद अगर फिर भी सही नहीं हुआ, इतने में तो सही हो ही जाएगा, इससे दूसरा फॉल्ट होता ही नहीं है एसी में, स्प्लिट एसी हो या फिर विंडो एसी हो। अगर ये सारे फॉल्ट जो हमने बताए हैं इसको अगर आप चेक कर लेते हैं और इसे आप फिक्स कर देते हैं तो ये प्रॉब्लम फिनिश हो जाएगा। लेकिन लास्ट में Suction Line पे आइस तो रह ही जाएगा। एक फॉल्ट और होता है Suction Line पे, डिस्चार्ज लाइन का आइस तो ख़त्म हो जाएगा, गैस आपने पूरा कर दिया, लेकिन Suction Line का आइस नहीं ख़त्म होगा अगर कैपिलरी आपकी चोक है या फिर इंडोर में आउटडोर में अगर ऑयलिंग है, ऑयल चोक है तो ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं होगा, आप कुछ भी कर लें। Suction Line का जो Icing होता है, डिस्चार्ज लाइन और Suction Line अगर इतना आप कर लेते हैं तो एक लाइन का आइस तो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर Suction Line पे, जैसे मैं कह रहा हूँ ये आपको कि अगर Suction Line पे आइस आ रहा है तो डिस्चार्ज लाइन ख़त्म हो गया, Suction Line पे आ रहा है तो आपको चेक करना है, जो मैं बताया हूँ सारे स्टेप आपको सब कुछ चेक करना है। सब कुछ चेक करने के बाद लास्ट में आपको क्या करना है कि आपको कैपिलरी और ड्रायर फिल्टर निकाल देना है। उसके बाद आपको उसका ऑयलिंग, जितना भी ऑयल है आउटडोर में इंडोर में जितना भी ऑयल है उसे फ्लश करके आपको निकालना है। फ्लश करके निकालने के बाद वैक्यूम करके गैस चार्ज करेंगे, आपके एसी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा अगर कंप्रेसर डैमेज नहीं होगा तो। कंप्रेसर डैमेज होने का मतलब कि आप जब कैपिलरी आप निकालेंगे और फ्लश करेंगे उसी समय उसी टाइम पे आपको कंप्रेसर का पंपिंग भी चेक कर लेना है। कंप्रेसर, कंप्रेसर का पंपिंग काफ़ी मायने रखता है एसी को कूलिंग करने के लिए। अगर पंपिंग डाउन है तो कूलिंग सिस्टम नहीं करेगा आपका। तो पंपिंग चेक कर लें, पंपिंग चेक करने के बाद अगर पंपिंग सही है तो आप फिर से कैपिलरी और ड्राई फिल्टर लगा करके गैस चार्ज करें। लेकिन अगर पंपिंग डाउन है तो कंप्रेसर रिप्लेस कर दें, उससे दूसरा तरीका नहीं है, दूसरा ऑप्शन नहीं है। कंप्रे-, अगर कंप्रेसर का पंपिंग डाउन होगा तो कंप्रेसर आपको रिप्लेस करना ही पड़ेगा। तो इतना करने के बाद आपका एयर कंडीशनर पूरा प्रॉपरली सही चलने लगेगा, पूरा फिक्स हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एयर कंडीशनर में बहुत ज़्यादा फॉल्ट नहीं होता है, एक साइकिल सिस्टम को समझना होता है, एक सर्किट डायग्राम सिस्टम को समझना होता है, बस। एयर कंडीशनर में बत इस इतना ही होता है। साइकिल डायग्राम आप समझ गए कि साइकिल डायग्राम का मतलब ये होता है कि रेफ्रिजरेंट किस तरह से सिस्टम में रन कर रहा है, आउटडोर में जा कैसे जाता है, इंडोर में जाता है, और कहाँ पर वेपर होता है, कहाँ पर लिक्विड फॉर्म में होता है, और कैपिलरी क्यों लगाई जाती है, कंडेंसर और Suction Line में मोटा पाइप क्यों लगाया जाता है, लिक्विड लाइन में पतला पाइप क्यों लगाया जाता है, ये सब साइकिल डायग्राम में आता है। साइकिल यानी कि साइकिल चल रहा होता है रेफ्रिजरेंट, साइकिल को समझना है, उसके बाद सर्किट डायग्राम को समझना है, दो ही चीज़ समझना होता है एयर कंडीशनर के अंदर। उसके बाद आसानी से आप किसी भी एयर कंडीशनर को छोटे से लेकर के mini split AC, window AC या फिर प्लांट या फिर जितने भी HVAC जितने भी बड़े-बड़े एयर कंडीशनर हैं सबको आप आसानी से फिक्स कर सकते हैं अगर एक बार आप रेफ्रिजरेशन सिस्टम को, आप साइकिल को और सर्किट डायग्राम को अगर आप समझ गए तो। तो मुझे लगता है कि वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें ताकि ऐसे ही यूजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले।